Hello friends, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में बात करेंगे CSA ONE DAY CUP 2022 के फर्स्ट, सेकंड और थर्ड मैच के बारे में। इसका first match North West Dragon versus Western Province के बीच है और इस मैच को आप आज शाम के साढ़े चार बजे से देख सकते हैं फ्रेंड्स फैनकोड ऐप में भारतीय समय अनुसार। और यह मैच साउथ अफ्रीका के Senwes Park में खेला जाने वाला है। पिच की बात की जाए तो पिच बैलेंस्ड है। इस पिच पर अगर ओडीआई स्टैट्स की बात की जाए तो इस पिच पर 17 ओडीआई मैचेस खेले गए हैं, जिसमें 7 टाइम्स फर्स्ट बैटिंग करने वाले जीते हैं, 10 टाइम्स सेकंड बैटिंग करने वाले जीते हैं। वहीं फर्स्ट इनिंग के एवरेज स्कोर आप 230 देख सकते हैं। वेदर की बात की जाए तो हल्के बारिश होने की संभावना है। टेम्परेचर 18 डिग्री सेल्सियस रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार देख रहे हैं मेरे वीडियो को, तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। और वीडियो के फर्स्ट कमेंट में आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा फ्रेंड्स। तो टॉस विनर या मैच विनर में कोई भी चेंजेस करना होगा तो आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया जाएगा। तो अगर अभी तक आपने मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो सोचिए मत और जल्दी से ज्वाइन कीजिए मेरा टेलीग्राम चैनल। अब अगर North West Dragons के पिछले पाँच मैचेस की बात की जाए तो तीन मैचेस में जीत हुई है, दो मैचेस में हार हुई है। वहीं Western Province के पिछले पाँच मैचेस को देखा जाए तो चार मैचेस में हार हुई है, एक मैच में जीत हुई है। अभी हाल ही में जो C S A T twenty के मैचेस खेले गए थे फ्रेंड्स, उसमें Western Province का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था। सेवन में से फाइव मैचेस में जीत हुई थी। वहीं North West Dragons पिछले सी एस ए के टी ट्वेंटी मैच में सेवन मैचेस में से थ्री मैचेस में जीत हासिल की थी। अब अगर इनके बीच खेले गए five head to head matches की बात की जाए तो तीन बार North West Dragons की जीत हुई है, दो बार Western Province की जीत हुई है। अब अगर दोनों टीम्स के प्लेइंग इलेवन की बात की जाए फ्रेंड्स तो North West Dragons से Nicky van der Berg, Heino Kuhn, Nono Pongolo, Wesley Marshall, Lesego Senokwane, Senuran Muthusamy, Delano Potgieter जैसे प्लेयर्स हैं फ्रेंड्स। अब अगर Western Province के प्लेइंग इलेवन की बात की जाए तो Western Province से Dane Vilas, Richard Levi, Mohammad Yasin Wali, Tony de Zorzi, Jonathan Bird, George Linde, Aviwe Magijima, Kyle Simmonds जैसे प्लेयर हैं फ्रेंड्स। अब अगर मैच विनर की बात की जाए तो दोनों टीम्स को कंपेयर करने पे CSA one day cup के इस फ़र्स्ट मैच में Western Province के जीतने के चांसेस मेरे अनुसार ज़्यादा हैं। बात करते हैं इसके सेकंड मैच के बारे में, जो कि Highveld लायन वर्सेस वॉरियर्स के बीच है और इस मैच को आप 11 मार्च यानी कि आज शाम के साढ़े चार बजे से देख सकते हैं फ्रेंड्स, फैनकोड ऐप में भारतीय समय अनुसार। और यह मैच जॉनसन वर्क के द वेंडरर स्टेडियम में खेला जाने वाला है। पिच की बात की जाए तो पिच बैटिंग फ्रेंडली है। फ़र्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 240 देख सकते हैं। वेदर की बात की जाए तो हल्के बारिश होने की संभावना है। टेम्परेचर 17 डिग्री सेल्सियस रहने वाली है। अब अगर Highveld लायन के पिछले पाँच मैचेस की बात की जाए फ्रेंड्स तो दो मैचेस में जीत हुई है, तीन मैचेस में हार हुई है। वहीं वॉरियर्स के पिछले पाँच मैचेस को देखा जाए तो तीन मैचेस में हार हुई है, दो मैचेस में जीत हुई है। और अगर इनके बीच खेले गए five head to head matches की बात की जाए तो तीन बार Highveld लायन की जीत हुई है, दो बार वॉरियर्स की जीत हुई है। अभी हाल ही में जो टी ट्वेंटी मैचेस हुए थे फ्रेंड्स, इसमें वॉरियर और Highveld लायन ने सेवन मैचेस खेले थे, लेकिन दो ही मैच में दोनों टीम की जीत हो पाई थी। अब अगर मैच विनर की बात की जाए फ्रेंड्स तो दोनों टीम्स को कंपेयर करने पे CSA ONE DAY CUP के सेकंड मैच में हमारे एनालिसिस के अनुसार वॉरियर्स के जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं। बात करते हैं इसके थर्ड मैच के बारे में, जो कि टाइटन्स वर्सेस रॉक्स के बीच है और इस मैच को आप आज शाम के साढ़े चार बजे से देख सकते हैं फ्रेंड्स फैनकोड ऐप में भारतीय समय अनुसार। और यह मैच सेंचुरियन के सुपर स्पोर्ट्स पार्क में खेला जाने वाला है। पिच की बात की जाए तो पिच बैटिंग को सपोर्ट करेगी। फ़र्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 230 देख सकते हैं। अब अगर रॉक्स के पिछले पाँच मैचेस की बात की जाए तो चार मैचेस में हार हुई है, एक मैच में जीत हुई है। वहीं टाइटंस के पिछले पाँच मैचेस को देखा जाए तो दो मैचेस में जीत हुई है, तीन मैचेस में हार हुई है। दोनों टीम्स का प्लेइंग इलेवन आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा फ्रेंड्स। अब अगर मैच विनर की बात की जाए तो दोनों टीम्स को कंपेयर करने पे आज के इस थर्ड मैच में टाइटंस के जीतने के चांसेस मेरे अनुसार ज़्यादा हैं। आपकी क्या थिंकिंग है फ्रेंड्स इस तीनों मैचेस को लेकर? आपके अनुसार कौन सी टीम जीत सकती है? आप अपनी राय मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये वीडियो शेयर करें फ्रेंड्स। मुलाकात होगी अगले वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।